एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है CISM classes पर मैं अमन सिंग हम बढ़ रहे थे exercise number 3.2 question 12 तक हमने solve कर लिये question number 13 इसमें क्या क्या रखा है जो function x है वो इस type का है matrix में तो आपको prove करना है fx को fy से multiply करने पर fx plus y आता है अना तो इसके लिए सबसे पहले क्या करेंगे यह function fx अहले चैसे चल रहे हैं न बड़ाबर cos x minus sin x 0 0 1 sin x 0 cos x 0 multiply किसे करना f y function of y तो जहाँ जाए से वहाँ क्या हो जाएगा y minus k sin y 0 0 1 0 0 sin y cos y आपस में multiply कैसे होता है इधर row में चलते हैं इधर किसमें चलते हैं column में cos x का cos y से cos x cos y फिर minus sin x का sin y से minus sin x sin y 0 का 0 से तो यह होगा है plus 0 minus cos x का sin y से फिर minus sin x का cos y से और फिर plus 0 next इसका 0 से होगा 0 0 और 0 sin x का cos y से होगा और यह cos x cos y से होगा यह होगा 0 सेकेंड माइनस के sin x sin y plus cos x cos y और यह 0 मागी फिर यह 0 आ जाएगा 0 0 1 अब याद क्या रखना है हमें याद रखना है फोर्मूला है sin a cos b plus cos a sin b एंगल अलग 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 a b a b यह sin का यह cos का यह बनता है sin a plus b ऐसे cos a cos b यहां दोनों सेम है माइनस sin a sin b तो बनता है cos a plus b यह उल्टा चलता है sin a cos b cos a sin b sin x plus y यह जाएगा 0 निच्चे sin a cos b cos a sin b sin a plus b यह माइनस sin a sin b plus cos a cos b यह सेम वही बनेगा cos x plus y का यह 0 है यह 0 0 तो यह क्या हुआ देखो question में जहां x था वहां पर आ रहा है x plus y तो इसका मतलब अब जहां f की जगह x था वह क्या बन जाएगा x plus y जो क्या हमारा क्या है rhs इस question को इस प्रकार प्रूब करना है important question ही next question करते है next class में thank you